टीवी की संसकारी बहूत देवुलीना भटाचारजी का बिग बॉस में अलग अफ्तार देखने को मिल रहा है वो बहु से बेब और बेब से डेविल बन गई है बीत एपिसोड में देवुलीना काफिक गुस्ते में नज़र आई देवुलीना बिग बॉस हाउस की एंग्री मैन सिधार्ष शुकला पर जोर जोर से चिलाती दिखाई दी हाला कि उस वग सिधार्ष वहां मौझूद नहीं थे बात्रूम में खुद को बंद कर देवुलीना अपना इग्रेशन निकाल रही थी उन्होंने गुस्से में सिधार्ष को गालियां भी दी नैशनल टेलिविशन पर सिधार्ष शुकला के लिए ऐसे शब्तों का इस्तमाल करना अब देवुलीना को भारी पड़ गया है दरसल फैंस ने ट्वीटर पर उन्हें जम तर ट्रोल किया चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुष्ट्वी शॉटिंग ओफ देवुलीना भटाचार जी लाओ जनव तो बस्त श्पीकर्स कितना चीकती है ये गोपी बहु देवुलीना भटाचार जी having a psychotic episode in the bathroom screaming like a mad woman saying shit about सिधार्ष शुकला, कुता, साला and what not keep barking Devo, you are not exposing sick, but your own disgusting sick देवुलीना भटाचार जी was on fire ये मगरमच डेड़ महीने से chopping करके खाके लेटा रहता है audience को बोलो अंधे मत बनो, she is unknowing funny देवुलीना भटाचार जी is back to obsessing over सिधार्ष शुकला this is why you brought her back big boss अगर वो मगरमच है तो क्या है देवुलीना भटाचार जी is a complete psycho उसको दौरे पढ़ने शुरू हो गए she blasted on audience and even shouted being Salman Khan देखो, big boss आप किसको फिर से घर में लेके आए है इस सन की औरत को देवुलीना भटाचार जी, what do you think of yourself to challenge audience and respect the show and the audience for whom you are today सिधार शुक्ला is not involving in every fight you all are after him even in bathroom you talk about him कितना bitching करोगे आए तो देखा आपने सिधार्थ को गालिया देना देवुलीना को काफी भारी पड़ गया है हाला कि देवुलीना की इस हरकत पर उनकी माम आपी माम चुगी है लेकिन सिर्के फ्रांस को गोपी बहु की ये हरकत बिल्कुल पसंड नहीं आए तबी तो पायां से उन्हें छुचुंदर और सन की बता डाला है वल देखने वाली बात तो भी ये होगी कि वीकेंट के वार पर सल्मान खान देवुलीना को सबक सिखाएंगे या नहीं वैसे देवुलीना की इस हरकत पर आपका क्या कहना है हमें कमेंच करके जरूर बताएं और बिग बॉल से जड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहेंगे